दोस्तों जय श्री कृष्ण, मैं Om Yadav आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं आज के इस वीडियो में। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आप सभी लोगों से एक बहुत ही महत्वपूर्ण बात करने वाला हूं, इसीलिए वीडियो शुरू करने से पहले एक अपील करना चाहता हूं कि यदि आप लोगों के पास समय हो तभी इस वीडियो को देखिएगा, यदि ना हो तो बाद में जब कभी आपको समय मिले तब देखना। लेकिन अभी मैं चाहता हूं कि जितने भी लोग इस वीडियो को देखें, पूरी वीडियो को देखें और समझने की कोशिश करें। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आप सभी लोगों से बात करने वाला हूं जो हमारे देश की महिला पहलवान आंदोलन कर रही हैं, प्रोटेस्ट कर रही हैं, उसके बारे में। क्योंकि कल एक खबर सुनने को मिली, खबर सुनने को यह मिली कि हमारे देश की जो महिला पहलवान आंदोलन कर रही हैं, जो Brijbhushan Sharan Singh के ऊपर यौन शोषण का आरोप लगा रही हैं, वो सभी महिला पहलवान, वो सभी ओलंपिक के खिलाड़ी अपने मेडल्स को हरिद्वार के अंदर गंगा नदी में प्रवाहित करने जा रहे हैं। जैसे ही यह खबर देश में लोगों ने सुनी, सभी की आंखों में आंसू आ गए और इस पूरे देश के अंदर हड़कंप मच गया। हड़कंप जानते हैं दोस्तों क्यों मचा? बहुत सारे लोग इसके विरोध में थे, बहुत सारे लोग इसके समर्थन में थे। विरोधी बोल रहे थे कि जब इन लोगों ने हरिद्वार में नदी में प्रवाहित करने की बात की तो प्रवाहित क्यों नहीं किया? क्योंकि मैं आप लोगों को दोस्तों बता दूं कि जितनी भी महिला पहलवान हैं ये प्रवाहित करने जा रही थी, तभी नरेश टिकैत वहां पर पहुंच गए। उन्होंने इन खिलाड़ियों को मनाने की कोशिश की, बहुत सारे किसान नेताओं ने इन खिलाड़ियों से बात की, इन्हें मनाने की कोशिश की, जिसके बाद ये खिलाड़ी मान गए। और नरेश टिकैत ने इस पूरे मामले के अंदर इनसे पांच दिन का समय मांगा है। पांच दिन के बाद निर्णय होगा कि क्या करना है क्या नहीं करना है। लेकिन बहुत सारे हमारे जो गोदी मीडिया के पत्रकार हैं वो इसका विरोध कर रहे हैं, इनका मजाक उड़ा रहे हैं कि अगर इन खिलाड़ियों ने कहा था कि हम प्रवाहित करेंगे तो प्रवाहित क्यों नहीं किया, जैसे मानो इनको कितना बड़ा दुख हो रहा हो। कुछ मीडिया चैनल्स थे जिनके अंदर इन खिलाड़ियों के प्रति संवेदना थी। दोस्तों आप सोच कर देखिए ये कितनी बड़ी बात है कि हमारे देश के ओलंपिक के खिलाड़ी जिन्होंने विश्व स्तर के ऊपर हमारे देश का मान सम्मान बढ़ाने का काम किया, उन खिलाड़ियों के अंदर ऐसी भावना पैदा हो गई कि उन्हें लगा कि हमें इंसाफ नहीं मिल रहा है और इसके विरोध में अपने जो सम्मान उनको मिला था, जो ओलंपिक में गोल्ड मेडल्स उनको मिले थे, वो गंगा नदी में वो प्रवाहित करने के बारे में सोच रहे थे। सोच कर देखिए दोस्तों ये कितनी बड़ी बात है। बहुत सारे जो इनके विरोधी हैं वो बोल रहे थे कि ये मेडल्स क्यों प्रवाहित कर रहे हैं, इनके अंदर हिम्मत है तो जो राशि मिली थी, जो पैसे मिले थे, उनको प्रवाहित करें। दोस्तों यहां पर मैं आप लोगों से बता देना चाहता हूं कि जो पैसे मिले थे उनसे कहीं ज्यादा कीमती होते हैं जो मेडल्स इनको मिले थे। अरे पैसे तो इंसान कोई भी कमा लेता है, इस देश में बहुत सारे लोग हैं जो पैसे कमा रहे हैं, लेकिन कितने लोग हैं, कितने लोगों के अंदर इतनी हिम्मत है कि वो विश्व स्तर पे जाके देश के लिए गोल्ड मेडल जीत सकें। आप लोगों ने हाल फिलहाल में देखा होगा आईपीएल का फाइनल हुआ, इस फाइनल के अंदर चेन्नई सुपर किंग्स जीत गई, आईपीएल की ट्रॉफी जीत गई, जिसके बाद महेंद्र सिंह धोनी की कितनी ज्यादा तारीफ की गई, चेन्नई सुपर किंग्स की कितनी ज्यादा तारीफ की गई। उस ट्रॉफी के साथ फोटो खिंचवाई गई धोनी के द्वारा, रविंद्र जडेजा के द्वारा, उनकी पत्नी के द्वारा, पूरे चेन्नई सुपर किंग ने उस ट्रॉफी के साथ फोटो खिंचवाई। आप सोचिए दोस्तों कि आईपीएल जो होता है ये इसी देश के अंदर एक टूर्नामेंट है। इस टूर्नामेंट में 12-15 टीमें हिस्सा लेती हैं, जो जीतता है उसे एक ट्रॉफी दे दी जाती है। बहुत बड़ी बात है, मैं इसका सम्मान करता हूं। लेकिन वहीं दूसरी तरफ आप सोचिए, पूरे विश्व स्तर पर ओलंपिक का खेल होता है जिसमें सैकड़ों देश हिस्सा लेते हैं। विश्व स्तर पर हमारे देश के खिलाड़ी उन सैकड़ों देशों के खिलाड़ियों से कंपटीशन करते हैं, उनको इस कंपटीशन में हराते हैं, उसके बाद हमारे देश के लिए ये लोग एक मेडल जीत कर लाते हैं। क्रिकेट के अंदर वर्ल्ड कप होता है जिसमें मात्र 10 से 12 टीमें ही हिस्सा लेती हैं, लेकिन उसको वर्ल्ड कप कह दिया जाता है। लेकिन ओलंपिक्स के अंदर सैकड़ों देश के लोग हिस्सा लेते हैं, सैकड़ों खिलाड़ी हिस्सा लेते हैं। उसके बाद जाकर एक खिलाड़ी, किसी एक देश के खिलाड़ी को वो ओलंपिक का गोल्ड मेडल मिलता है। और ऐसे कठिन कंपटीशन में हमारे देश के खिलाड़ी हमारे देश के लिए ओलंपिक से गोल्ड मेडल जीत कर लाते हैं। क्या आपकी नजरों में इन गोल्ड मेडल की कीमत किसी पैसे के बराबर है? मैं समझता हूं दोस्तों कि एक खिलाड़ी, एक ओलंपिक खिलाड़ी अपना पूरा जीवन बचपन से लेकर जवानी तक संघर्ष करता है, तन मन धन सब कुछ लगा लेता है, कठिन परिश्रम करता है, उसके बाद जाकर एक अदद गोल्ड मेडल उसे नसीब होता है। कई बार तो गोल्ड मेडल भी नसीब नहीं होता, ब्रॉन्ज मिलता है, सिल्वर मिलता है, लेकिन उसको भी एक बहुत बड़ी उपलब्धि माना जाता है। तो ये खिलाड़ी बचपन से इस मेडल को पाने के लिए प्रयास करते हैं। क्या ये खिलाड़ी बचपन से जो मेहनत करते हैं ये कुछ पैसे पाने के लिए मेहनत करते हैं? जाहिर सी बात है नहीं दोस्तों, ये खिलाड़ी जितनी भी मेहनत करते हैं सिर्फ उस मेडल को पाने के लिए मेहनत करते हैं, क्योंकि पैसे मैंने आपको बताया कि कोई भी कमा सकता है, लेकिन जो इस गोल्ड मेडल के साथ सम्मान जुड़ा होता है ना, ये हर कोई नहीं कमा सकता है। इसको कमाने के लिए कठिन परिश्रम लगता है और इतनी कठिन परिश्रम से प्राप्त हुए मेडल को अगर कोई खिलाड़ी गंगा में बहाने के बारे में सोचता है तो आप सोच कर देखिए कि उसके दिल के ऊपर कितना बड़ा आघात पहुंचा होगा, जिसके बाद उसने इतना कठिन निर्णय लिया होगा। लेकिन इसके बावजूद हमारे देश में जो निर्लज अंधभगत हैं, निर्लज बीजेपी के समर्थक हैं, हमारे देश की गोदी मीडिया है, वो इन सब खिलाड़ियों का मजाक उड़ा रही हैं, वो इन सब खिलाड़ियों की आलोचना कर रही हैं। ये देख के मुझे बेहद दुख हुआ और बहुत शर्मनाक स्थिति है हमारे देश के लिए कि हमारे देश के खिलाड़ी ऐसा सोचने पर मजबूर हुए हैं। मुझे बहुत ज्यादा दुख होता है कि दोस्तों हमारे देश में जो राजपूत समाज के लोग हैं, जो राजपूत समाज के संगठन हैं, वो एक बलात्कार के आरोपी Brijbhushan Sharan Singh के समर्थन में खड़े दिखाई देते हैं, सिर्फ इसलिए कि Brijbhushan Sharan Singh उनकी जाति से आता है, लेकिन लोग इसे जातिवाद नहीं कहते हैं। मैं आप सभी लोगों से पूछता हूं, आप मुझे बताइए कि यदि किसी यादव के ऊपर इस प्रकार से आरोप लगे होते, यौन शोषण के आरोप लगे होते और यादव समाज के लोग उसका समर्थन करते हुए दिखाई देते, यादव संगठन उसका समर्थन करते हुए दिखाई देते, तो क्या यादवों को जातिवादी नहीं बताया जाता? जाहिर सी बात है दोस्तों, बताया जाता। लेकिन यहां पर पूरा का पूरा राजपूत समाज, पूरे के पूरे बीजेपी के अंधभगत, राजपूत जाति के जो संगठन है, वो सभी के सभी तन मन धन के साथ Brijbhushan Sharan Singh के साथ खड़े हैं। लेकिन उसके बावजूद इन्हें ना तो जातिवादी कहा जा रहा है और ना ही किसी प्रकार से इनकी कोई आलोचना हो रही है। दूसरी बात मैं अपने समाज के लोगों से कहना चाहता हूं, मैं देख रहा हूं इस पूरे मामले के ऊपर हमारे समाज के लोग भी दो धड़ों में बटे हुए हैं। कुछ लोग तो इन महिला पहलवानों के समर्थन में खड़े दिखाई दे रहे हैं, लेकिन कुछ लोग ऐसे भी हैं जो इस Brijbhushan Sharan Singh के समर्थन में भी खड़े दिखाई दे रहे हैं। क्योंकि जब मैं सोशल मीडिया के ऊपर इस मुद्दे के ऊपर पोस्ट करता हूं तो वहां पर मैं देखता हूं कि हमारे समाज के कुछ लोग इस Brijbhushan Sharan Singh के समर्थन में खड़े दिखाई देते हैं। मैंने एक वीडियो भी बनाई थी इस मुद्दे के ऊपर, वहां पर भी मैंने देखा कि हमारे समाज के कुछ लोग इस आदमी के समर्थन में खड़े हुए दिखाई दे रहे हैं। जानते हैं दोस्तों ये सारे के सारे लोग इसके समर्थन में खड़े क्यों हैं? यादव समाज के कुछ लोग इसके समर्थन में खड़े इसलिए हैं, सिर्फ इसलिए हैं क्योंकि Brijbhushan Sharan Singh ने एक वीडियो में यादव समाज के लोगों की तारीफ कर दी थी। उसने सिर्फ इतना कह दिया था कि 100 में से 80 पहलवान यादव समाज के लोग होते हैं उत्तर प्रदेश के अंदर। बस इतना सा कहना था कि यादव समाज के लोग गदगद हो गए। उन्हें लगा कि Brijbhushan Sharan Singh ने उनकी इतनी बड़ी तारीफ कर दी, इसलिए उसका समर्थन करना चाहिए। यादव समाज के भाई Brijbhushan Sharan Singh का समर्थन इसलिए कर रहे हैं क्योंकि नरसिंह यादव बृजभूषण का समर्थन कर रहा है। नरसिंह यादव ने एक बयान दिया था कि बृजभूषण शरण सिंह ऐसा नहीं कर सकते हैं, वो निर्दोष हैं, उनको पूरा भरोसा है। इस प्रकार कोई बयान दिया था, जिसके बाद यादव समाज के कुछ लोग नरसिंह यादव के समर्थन में खड़े दिखाई दिए थे और जिसकी वजह से उन्होंने बृजभूषण शरण सिंह का भी समर्थन किया था। और कुछ लोग ये बात भी बोल रहे थे कि जितने भी खिलाड़ी हैं, ये जितने भी महिला पहलवान आंदोलन कर रही हैं, जब नरसिंह यादव के साथ एक मामला हुआ था, उस मामले में नरसिंह यादव का समर्थन इन तमाम खिलाड़ियों ने क्यों नहीं किया था? तो मैं उन सभी यादव समाज के लोगों से पूछना चाहता हूं कि यदि नरसिंह यादव के साथ कोई घटना घटित हुई थी तो आप लोगों ने नरसिंह यादव का समर्थन किस तरीके से किया था? किस यादव ने नरसिंह यादव के समर्थन में जंतर मंतर के ऊपर कोई आंदोलन किया था? किस यादव संगठन ने नरसिंह यादव के समर्थन में कोई रैली निकाली थी? सबको छोड़िए, मैं पूछना चाहता हूं कि नरसिंह यादव ने अगर उसके साथ गलत हुआ था तो कब वो जंतर मंतर पे आया था और आंदोलन करने का काम किया था? मैं तो कहता हूं कि अगर नरसिंह यादव निर्दोष था तो चार पांच खिलाड़ियों को अपने साथ लेकर आता, वो भी इसी तरीके से जंतर मंतर पे धरना देता, जिसके बाद यादव समाज के लोग, यादव समाज के संगठन उसके समर्थन में उतरते। और यदि उसके बाद तमाम खिलाड़ी नरसिंह यादव का समर्थन नहीं करते, तब जरूर हम ये आरोप लगा सकते थे कि ये खिलाड़ी नरसिंह यादव के समर्थन में खड़े नहीं हैं। जब तक आप अपनी लड़ाई स्वयं नहीं लड़ते हैं, जब तक आप अपने लिए स्टैंड नहीं लेते हैं, तब आप किसी और के ऊपर कोई आरोप नहीं लगा सकते हैं। नरसिंह यादव को चाहिए था कि अगर उसके साथ गलत हुआ है तो जंतर मंतर पे वो भी आए, वहां आंदोलन देता, उसके बाद देश समाज के लोग उसका समर्थन करते। लेकिन नरसिंह यादव ने ऐसा कुछ भी नहीं किया, सिर्फ एक आरोप लगा दिया, उसके बाद कोई भी कार्रवाई नरसिंह यादव के द्वारा नहीं की गई। जांच में डोपिंग टेस्ट नरसिंह यादव का पॉजिटिव पाया गया। आप लोग मुझे बताएं दोस्तों कि सुप्रीम कोर्ट यदि किसी को दोषी मान लेता है तो उसके बाद उस व्यक्ति का समर्थन करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए। मसलन के तौर पे लालू प्रसाद यादव के ऊपर आरोप सिद्ध हो गए हैं। हम लोग कितना ही छाती पीट लें, कितना ही बोले कि लालू यादव निर्दोष हैं, तो क्या हमारे निर्दोष कहने से लालू यादव के दाग धुल जाएंगे? क्या लालू यादव निर्दोष हो जाएंगे? जाहिर सी बात है नहीं। जो कानूनी प्रक्रिया है, कानूनी प्रक्रिया का सम्मान करना होगा। ठीक उसी प्रकार से अगर बृजभूषण शरण सिंह को भी हमारे देश की अदालत निर्दोष बता देती है तो उसको बलात्कारी कहना, उसको यौन शोषण का आरोपी कहना सरासर गलत होगा।
लेकिन यहां पर हम लोग सिर्फ इतनी ही मांग कर रहे हैं कि Brijbhushan Sharan Singh के ऊपर कार्रवाई की जाए, उसके ऊपर पॉक्सो एक्ट लगा है दोस्तों, और पॉक्सो एक्ट में जैसे ही जैसे ही एफआईआर होती है उसके तुरंत बाद गिरफ्तारी हो जाती है। लेकिन इस पूरे मामले के अंदर Brijbhushan Sharan Singh की गिरफ्तारी नहीं हुई है। बृजभूषण को गिरफ्तार किया जाना चाहिए, जेल के सलाखों के पीछे भेजना चाहिए, उसके बाद इसके ऊपर ट्रायल चलना चाहिए। और यदि ये निर्दोष होता है तो जितनी भी महिला पहलवान हैं इनके ऊपर भी कड़ी से कड़ी कार्रवाई होनी चाहिए, ऐसा मैं मानता हूं। लेकिन अभी इस वक्त इस देश के तमाम लोगों का ये दायित्व बनता है, ये फर्ज बनता है कि वो इन महिला पहलवानों के समर्थन में खड़ी दिखाई दें। और मैं यादव समाज के लोगों से कहना चाहता हूं कि बिना किंतु परंतु के आप सभी लोग इन महिला पहलवानों के समर्थन में खड़े हो जाइए, क्योंकि जिस व्यक्ति का आप लोग समर्थन कर रहे हैं Brijbhushan Sharan Singh, अगर पॉलिटिकल दृष्टिकोण से भी देखा जाए तो जिस जाति से ये आता है इस जाति के लोग आपको कभी भी वोट नहीं देंगे। तो पॉलिटिकल दृष्टिकोण से भी हमें इनका समर्थन करना चाहिए और देश की महिला पहलवान होने के नाते भी हमें इनका समर्थन करना चाहिए। मैं चाहूंगा कि आप सभी लोग इस वीडियो को जितना हो सके उतना शेयर करने का काम कीजिए। इस चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए। मुलाकात करता हूं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।